Hello guys, tasty home cook में आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। तो गाइस, आज हम बनाने वाले हैं चिली पनीर, जो कि सभी की फेवरेट है और बहुत ही बढ़िया लगती है खाने में। बात करें अगर इसकी ग्रेवी की, तो आप चाहो तो इसे ड्राई बना सकते हो या फिर इसे ग्रेवी वाली बना सकते हो। मैंने इसे एकदम नॉर्मल बनाया है और एकदम मस्त रेस्टोरेंट स्टाइल में बन करके तैयार हुआ है। आप बिल्कुल भी ना रेस्टोरेंट को मिस नहीं करोगे अगर आप इसे बनाते हो घर पे तो। तो ज़्यादा बातचीत ना करते हुए रेसिपी को शुरू करेंगे। तो इस रेसिपी को बनाने के लिए मैंने यहाँ पर लिया हुआ है 200 ग्राम paneer. paneer को मैंने बड़े-बड़े टुकड़े में जो है ना काट करके ले लिया है। फिर हम इसमें ऐड करेंगे दो चम्मच चावल का आटा। इसी के साथ जो है ना मैं यहाँ पर ऐड करने वाली हूँ एक चम्मच कॉर्नफ्लोर। अगर आपके पास चावल का आटा है तो सिर्फ चावल का आटा यूज़ किया जा सकता है या फिर सिर्फ कॉर्नफ्लोर भी यूज़ किया जा सकता है। अगर दोनों आपके पास नहीं तो आप थोड़ा सा मैदा यूज़ कर सकते हो। मैंने आप लोगों को बताने के लिए दोनों चीज़ यूज़ किया हुआ है ताकि आप देख सको। इसी के साथ इसमें डाल दीजिएगा थोड़ा सा नमक। तो लगभग मैंने यहाँ पर एक चौथाई चम्मच नमक का यूज़ किया हुआ है, कम ज़्यादा किया जा सकता है। साथ में ऐड कर देंगे आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर। लाल मिर्च पाउडर भी आप कम ज़्यादा कर सकते हो। सभी चीज़ों को अब हम अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। paneer के ऊपर अच्छी सी परत चढ़ जानी चाहिए, यानी paneer हमारा ना अच्छी तरह से ढक जाना चाहिए, इतना अच्छे से हमें इसे मिक्स करना है। फिर हम इसे फ्राई करेंगे। फ्राई करने के लिए आप एक बर्तन ले लीजिए और उसमें जो है ना ऐड कर देंगे दो चम्मच रिफाइंड ऑयल। फ्लेम मीडियम रखेंगे। ऑयल आपका जैसे ही अच्छी तरह से गर्म हो जाता है ना, फिर आप paneer को एक एक पीस उठा करके ऑयल में फ्राई करने के लिए डाल देंगे। ध्यान रखिएगा आपको एक एक पीस ही उठा करके डालना है, क्योंकि बर्तन के नीचे जो है ना चावल का आटा और कॉर्नफ्लोर वगैरह रहता है, इसकी वजह से। जैसे ही आप देखोगे कि नीचे हल्का सा कलर चेंज हो रहा है, लाइट ब्राउन कलर आ रहा है, आप इसे अलट पलट करते हुए फ्राई करोगे। तो इसे फ्राई करने में चार से पाँच मिनट का टाइम लग जाएगा, आपको कम ज़्यादा भी लग सकता है। थोड़ी देर बाद आप देख रहे हैं कि काफ़ी ज़्यादा जो है ना ब्राउन कलर आ चुका है paneer के ऊपर, तो इसे हम ऑयल से बाहर निकाल करके रख लेंगे। उसके बाद मैंने उसी बर्तन में ऑयल थोड़ा सा कम कर दिया है और मैं यहाँ पर इस पर ऐड करने वाली हूँ प्याज। तो प्याज को मैंने बड़े-बड़े टुकड़े में कुछ इस तरीके से चौकोन टाइप का कट करके लिया हुआ है।
इसी के साथ मैं ऐड करने वाली हूँ शिमला मिर्च। तो यार शिमला मिर्च जो है ना कई कलर के आते हैं, यानी कलरफुल शिमला मिर्च आया करती है, जैसे रेड हो गया, येलो हो गया, लेकिन मुझे यहाँ पर सिर्फ ग्रीन मिल पाई है तो मैंने सिर्फ ग्रीन का यूज़ किया हुआ है। मिक्स करेंगे और एक मिनट तक पकाएंगे। रेस्टोरेंट में जब भी जो है ना चिली पनीर बनता है तो वहाँ पे अदरक और लहसुन को बारीक चॉप करके यूज़ किया जाता है, लेकिन उससे फ्लेवर हार्ड हो जाता है और मुझे फ्लेवर पसंद नहीं, इसलिए मैंने यूज़ नहीं किया है। तो एक मिनट के बाद इसमें मैं थोड़ा सा पानी ऐड कर देती हूँ ताकि जले नहीं। और फिर हम इसमें ऐड कर देंगे दो चम्मच ग्रीन चिली सॉस, इससे बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आ जाएगा। इसी के साथ जो है ना हम ऐड कर देंगे टमाटो केचप। तो मैंने यहाँ पर लगभग एक चम्मच भर करके यूज़ किया हुआ है टमाटो केचप का। इससे भी बहुत ही बढ़िया सा फ्लेवर आता है क्योंकि टमाटो केचप का टेस्ट बहुत ही बढ़िया लगता है। साथ में मैं यहाँ पर ऐड करने वाली हूँ सोया सॉस। तो सोया सॉस यहाँ पर जो है लगभग एक चम्मच मैंने यूज़ किया हुआ है, इससे बढ़िया सा कलर आ जाता है। साथ में मैं ऐड कर रही हूँ एक चम्मच शेजवान सॉस, इससे बहुत ही बढ़िया जो है ना फ्लेवर आ जाता है। आपका जो चिली पनीर है वो काफ़ी चटाकेदार बनता है। अगर आपके पास है तो आप यूज़ करिएगा, अदरवाइज़ आप इसे जो है ना स्किप कर सकते हो, बिल्कुल ऑप्शनल है। सभी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। जैसे ही आप देखोगे कि बढ़िया सा मिक्स हो गया है और बढ़िया सा कलर दिख रहा है, तो इसमें जो है ना हम ऐड कर देंगे ग्रेवी को गाढ़ा करने के लिए एक चम्मच कॉर्न फ्लोर। अगर आपके पास कॉर्न फ्लोर नहीं है तो आप अरारोट का यूज़ कर सकते हो। तो इसे हम जो है ना घोल बना करके यूज़ करेंगे। तो कुछ इस तरीके से थोड़ा सा पानी डालिए आप और बढ़िया से घोल बना करके ऐड कर देंगे। साथ में मैं यहाँ पर ऐड करने वाली हूँ हाफ कप पानी। फिर हम ऐड करेंगे यहाँ पर थोड़ा सा रेड फ्रूट कलर। रेस्टोरेंट वगैरह में जो है ना चिली पनीर का कलर अच्छा दिखने के लिए फ्रूट कलर का यूज़ किया जाता है, इसलिए मैंने भी यूज़ किया हुआ है, बिल्कुल ऑप्शनल है। अच्छी तरह से मिक्स करेंगे सभी चीज़ों को और कुछ देर तक पकाएंगे, क्योंकि हमने कच्चा पानी डाला हुआ है और कॉर्नफ्लोर को भी तो हमें पकाना है। तो मिक्स करते हुए आप इसे लगभग एक मिनट तक पका लीजिए। उसके बाद जो है ना इसमें ऐड कर देंगे ब्लैक पेपर यानी काली मिर्च का पाउडर। तो यहाँ पर मैं आधा चम्मच यूज़ कर रही हूँ, आप कम ज़्यादा कर सकते हो। और फिर हम इसमें ऐड कर देंगे नमक, क्योंकि अभी हमने नमक यूज़ नहीं किया है। तो यहाँ पर मैंने आधा चम्मच लिया है, आप कम ज़्यादा जो है ना कर सकते हो। सभी चीज़ों को जो है फिर से हम मिक्स करेंगे और एक मिनट तक फिर से पका लेंगे हम।
तो एक मिनट पकने के बाद आप देख पा रहे हो कि काफ़ी ज़्यादा गाढ़ा हो गया है यहाँ पर हमारी जो ग्रेवी थी। तो इसमें हम डाल देंगे paneer और फ्लेम हाई कर देंगे, फटाफट मिक्स करेंगे। बहुत ज़्यादा अब हमें पकाने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि अगर आप बहुत ज़्यादा पका दोगे ना तो paneer आपकी सॉफ्ट हो जाएगी तो मज़ा कम आता है। हल्का सा paneer के ऊपर क्रिस्प रहता है ना तो खाने में बहुत ही बढ़िया लगता है। तो बहुत ही कम टाइम में जो है हमारा ये चिली पनीर बन करके तैयार है। थोड़ा सा बारीक चॉप करके धनिया का यूज़ कर देंगे, इससे और भी ज़्यादा फ्लेवर अच्छा आ जाएगा और फिर हम इसे गर्मा गर्म सर्व करेंगे। तो गाइस आप इस तरीके से एक बार चिली पनीर बना करके अपने घर में ट्राई ज़रूर करिएगा। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करेंगे और इस वीडियो को अगर आप यूट्यूब पे देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा ताकि ऐसे ही रेसिपी आप लोगों को मिलती रहे। मिलते हैं हम आप लोगों से एक नई रेसिपी में। Bye guys.